बिहार के शिक्षकों के लिए जारी हुआ नया शेड्यूल, पढ़ाई के अलावे दिए गए कई सारे कार्य, परंतु इसके एवज में दिए जाएंगे प्रोत्साहन राशि। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। साथियों, जहां भीषण गर्मी पड़ रही है और जहां लू से शिक्षकों की मौत हो रही है, वहीं बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने शिक्षकों के लिए एक नया शेड्यूल जारी कर दिया है। इस शेड्यूल के अनुसार जहां शिक्षकों को पढ़ाई के अलावे कई सारे कार्यों के लिए प्रतिनियुक्त किया गया है, परंतु ऐसे कार्यों के लिए शिक्षकों को प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी। परंतु कितना प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, किस कार्य के लिए प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, इससे पहले कि इस पर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल susatyavachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, बिहार के शिक्षा विभाग ने तमाम बिहार के शिक्षकों के लिए एक नया शेड्यूल जारी कर दी है। इस शेड्यूल के अंतर्गत जहां पूर्व में बिहार के शिक्षक आठ से लेकर दस तक विद्यालय में उपस्थित रहते हुए शैक्षणिक गतिविधियों में भाग लेते थे, उसके बाद प्रधानाध्यापक मीटिंग में भाग लेते थे, परंतु एक नया शेड्यूल जारी करते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस बात की सूचना तमाम जिला शिक्षा पदाधिकारियों को अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने दी है कि हर हाल में नए शेड्यूल के अनुसार तमाम शिक्षकों से कार्य लिया जाए। साथियों, इस शेड्यूल के अंतर्गत तमाम बिहार के शिक्षकों को अब आठ बजे से पहले ही विद्यालय आने होंगे और अपने प्रधानाध्यापक के साथ मिलकर पोषक क्षेत्र का भ्रमण करते हुए वैसे छात्र जो विशेष कक्षा के लिए नामांकित है या फिर मिशन दक्ष के लिए नामांकित है, वे विद्यालय नहीं पहुंच रहे हैं, उनको पहचान करते हुए हर हाल में विद्यालय में लाने का निर्देश दिया गया है। यानी इसके लिए कह दिया जाए तो कम से कम एक घंटे यानी सुबह सात बजे तमाम बिहार के शिक्षकों को विद्यालय पहुंचकर अपने प्रधानाध्यापक के साथ क्षेत्र भ्रमण के लिए निकल जाने होंगे। वहीं साथियों, पूर्व की तरह मिशन दक्ष और विशेष कक्षाओं का संचालन जहां सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक निर्धारित थी, वो कक्षाएं पूर्ववत ही चलती रहेगी। तमाम विशेष कक्षा के छात्र और मिशन दक्ष के छात्र सुबह आठ से लेकर दस बजे तक अपनी अपनी शैक्षणिक गतिविधियों में शामिल रहेंगे। वहीं दस बजकर पाँच मिनट पर मध्याह्न भोजन की व्यवस्था की जाएगी। मध्याह्न भोजन कराने के बाद तमाम शिक्षकों को अपने घर के लिए प्रस्थान कर देना होगा, परंतु प्रधानाध्यापक अपने विद्यालय में ही बने रहेंगे और ग्यारह बजे से तमाम प्रधानाध्यापकों की वीसी नोड पर बैठक आयोजित की जाएगी। साथियों, आप सभी अवगत हैं कि बिहार के प्रत्येक पंचायतों में एक वीसी नोड की स्थापना की गई है, यानी क्लस्टर सेंटर प्रत्येक पंचायतों में बनाया गया है और वहां उस पंचायत के तमाम प्रधानाध्यापक ग्यारह बजे से बारह बजे तक मीटिंग में निश्चित रूप से शामिल होंगे। साथ ही साथ तमाम प्रधानाध्यापकों की उपस्थिति भी उसी वीसी नोट में बनाए जाएंगे और एक तस्वीर लेते हुए हर हाल में 12 बजे से पहले जिला को भेज देना अनिवार्य बताया गया है। अगर इस मीटिंग में कोई भी प्रधानाध्यापक अनुपस्थित पाए जाते हैं तो उनका वेतन स्थगित कर दिया जाएगा, साथ ही साथ उन पर कार्रवाई भी की जाएगी। इस तरह से 12 बजे तक मीटिंग की व्यवस्था की गई है। उसके बाद तमाम प्रधानाध्यापक भी अपने घर के लिए चलते बनेंगे। यानी दोस्तों, प्रातःकालीन व्यवस्था के अंतर्गत अब विद्यालयों का संचालन सुबह सात बजे से लेकर बारह बजे तक हो गई है। उसके बाद चुनाव आयोग ने शिक्षकों को नए कार्य भी सौंप दिए हैं, जो कि विद्यालय अवधि के बाद शिक्षकों द्वारा संपन्न की जाएगी। साथियों, वो कार्य दिया गया है चुनाव आयोग की ओर से कि बीते चार चरणों के अंतर्गत बिहार में जो चुनाव संपन्न हुए हैं उसका प्रतिशत रहा है अड़तालीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत और इसे चुनाव आयोग काफ़ी गंभीरता से लिया है और उन्होंने वोट प्रतिशत बढ़ाने की इच्छा जताई है, जिसके लिए उन्होंने बीएलओ के रूप में प्रतिनियुक्त शिक्षक, शिक्षा सेवक, तालीमी मरकज, आशा दीदियों, तमाम शिक्षा कर्मियों को इस कार्य का दायित्व सौंपा है और इसके एवज में यह निर्देश दिया गया है ऐसे शिक्षकों और कर्मियों के सहयोग से मतदान प्रतिशत बढ़ाने में निश्चित रूप से सहायता मिलेगी और इसके एवज में कर्मियों को प्रोत्साहन राशि भी प्रदान की जाएगी। साथियों, क्या प्रोत्साहन राशि प्रदान की जाएगी इसका खुलासा अभी चुनाव आयोग ने नहीं की है, परंतु निश्चित रूप से तमाम कर्मियों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके लिए उनको वोट प्रतिशत में बढ़ोतरी करने होंगे। साथियों, हम आप सभी को बता दें कि वोट प्रतिशत का गिरना वर्तमान सरकार के लिए घातक साबित हो रहा है और ऐसे में वर्तमान सरकार कभी भी अपनी सरकार बनाने में सफल नहीं हो पाएगी। हो सकता है चुनाव आयोग को वर्तमान सरकार की ओर से ये दिशा निर्देश दिया गया होगा या फिर वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए आग्रह किया गया होगा, जिस पर संज्ञान लेते हुए चुनाव आयोग ने शिक्षकों को भी वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए आगे लाकर रख दिया है। साथियों, वहीं चुनावी माहौल के अंतर्गत बिहार में तमाम परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए तिथियां पर तिथियां घोषित की जा रही है, परंतु sakshamta pariksha के लिए कौन सी तिथि निर्धारित की जाए, इसके लिए बिहार की शिक्षा विभाग असमंजस की स्थिति में बनी हुई है। साथियों, बता दें कि प्रधान शिक्षकों की बहाली के लिए परीक्षा की तिथि भी घोषित कर दी गई है। वहीं बीपीएससी टीआरई थ्री की परीक्षा जो स्थगित कर दी गई थी पेपर लीक मामले के कारण, उसके लिए भी 10 और 11 जून की तिथि निर्धारित की गई है। दोनों दिन परीक्षाओं का आयोजन किया जाएगा। साथ ही साथ एक विशेष पत्र भी जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत 26 जिलों में बीपीएससी टीआरई थ्री की परीक्षा होगी और छात्रों के लिए आवासन की भी व्यवस्था की जाएगी। साथियों, इन बिंदुओं को देखते हुए यही स्पष्ट होता है कि ये कुछ और नहीं चुनावी मुद्दा है, ताकि तमाम छात्रों के मन में ये बात हमेशा घूमती रहे कि 10 और 11 जून को बीपीएससी टीआरई थ्री की परीक्षा होने जा रही है, ये वर्तमान सरकार की देन है। लेकिन साथियों, sakshamta pariksha आयोजन को लेकर कौन सी तिथियां निर्धारित की जाए, इस पर बिहार सरकार की शिक्षा विभाग और की स्थिति में बनी हुई है। शिक्षा विभाग को यह स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि sakshamta pariksha की तिथि निर्धारित करने से शिक्षकों में खुशी की लहर दौड़ेगी या फिर शिक्षकों में आग की कहर दौड़ेगी। शिक्षा विभाग इस बात से असमंजस की स्थिति में बनी हुई है कि आखिर sakshamta pariksha के संबंध में कोई भी दिशा निर्देश कैसे जारी किया जाए। वहीं साथियों, ये बातें सिर्फ इतना छन के आई है कि दो बार sakshamta pariksha का और आयोजन किया जाएगा, जिसके अनुसार विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 में इस बात का प्रावधान किया गया था कि तीन बार तमाम नियोजित शिक्षकों को sakshamta pariksha में बैठने की अनुमति दी जाएगी और उसमें सफलता के उपरांत ही तमाम शिक्षक राजकर्मी बन सकते हैं। इसके अंतर्गत सिर्फ यही खबर आई है कि एक बार sakshamta pariksha का आयोजन हो चुका है, दो बार और sakshamta pariksha का आयोजन किया जाएगा। लेकिन साथियों, sakshamta pariksha का कहीं से उन शिक्षकों के लिए कोई महत्व नहीं रह गया है जिन्होंने sakshamta pariksha का शुरू से ही बहिष्कार किया है। उन्हें नहीं चाहिए राजकर्मी, उन्हें नियोजित पद ही दिल से स्वीकार है। साथियों, इन तमाम बिंदुओं को देख लिया जाए तो वर्तमान सरकार की शिक्षा विभाग तमाम कार्य सिर्फ व सिर्फ चुनावी मुद्दे को लेकर कर रही है। परीक्षाओं का आयोजन भी चुनावी मुद्दे से जुड़े हुए हैं। sakshamta pariksha के नाम पर छोटा सा सगुफा छोड़ा जाना भी चुनावी मुद्दा ही है, परंतु बिहार के तमाम शिक्षकों के साथ साथ तमाम शिक्षक अभ्यर्थी इस बात से भली भांति परिचित हो चुके हैं कि वर्तमान की bihar sarkar हो या फिर केंद्र की सरकार हो, किसी भी स्थिति में ना तो शिक्षकों के साथ है और ना ही शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ है, क्योंकि इन्हीं केंद्र सरकार के शासनकाल में ही कभी B Ed one two five के अभ्यर्थियों को रोना पड़ा तो कभी D L Ed N I O S के अभ्यर्थियों को रोना पड़ा, कभी मध्य प्रदेश के बी एड अभ्यर्थियों को रोना पड़ा तो कभी बंगाल के शिक्षकों को रोना पड़ा। तो अभी बिहार में वन टू फाइव बी एड योग्यताधारी शिक्षक दिन रात ये सोचने पर मजबूर है कि आखिर bihar sarkar कोई मेरे साथ छलावा ना कर दे। लेकिन साथियों, इन समस्याओं का सिर्फ व सिर्फ एक ही निदान है, दो उम्मीदवार एनडीए और इंडिया में से सिर्फ व सिर्फ एक उम्मीदवार इंडिया को अपने दिल से समर्थन दीजिए और नई सरकार बनाते हुए अपने आप के भविष्य को सुरक्षित कीजिए। तो साथियों, ये थे आज के अहम खबर। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करेंगे, साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि सच्चाई का साथ दे तो जुड़िए हमारे चैनल के साथ और अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल susatyavachan को। साथ ही साथ हमारे इस वीडियो को तमाम दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और अब दीजिए इजाज़त अपने ही दोस्त एस के चौधरी को। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।